Good evening everyone and welcome to Kreatryx YouTube channel. My dear friends, we are live in the strategy session for electrical machine. अब यार काफी टाइम से आप लोग बोल रहे हो कि सर आप कब strategy session लोगे मशीन का, आप कब बताओगे कैसे तैयारी करनी है। तो मैंने सोचा यार इस फ्राइडे को, इस वीकेंड को यूज किया जाए, क्यों ना बच्चों की ख्वाहिश पूरी कर दी जाए, उनको strategy बता ही दी जाए। और इसी सोच के चलते मैं आपके लिए session क्रिएट किया हूं। यार बहुत लंबा session तो नहीं होगा, बट डेफिनेटली आपको बहुत क्लैरिटी मिलने वाली है इसके बाद। और मैं उम्मीद करता हूं इस session के बाद कुछ बच्चों को मदद मिले और कुछ बच्चे अच्छा कर पाए at least in electrical machine. चलिए तो शुरू करते हैं यार। बट बेटा इससे पहले हम शुरुआत करें, सबसे पहली चीज आपको क्या करनी है, दबा के लाइक ठोकना है और ज्यादा से ज्यादा बच्चों से शेयर करना है। शेयर कर करके ना वीडियो को जब वायरल करोगे तब बेटा मोटिवेशन इतना अच्छा आता है कि बच्चों के लिए और कुछ करना है। तो ये आपकी जिम्मेदारी होनी चाहिए यार, आपको इतना कंटेंट प्रोवाइड हो रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट, कम से कम मेरे भाई शेयर तो कर दिया करो। अच्छी चीजें शेयर करने से बढ़ती हैं, है ना। चलो, so let me start by introducing myself. My name is Ankit Goyal. I got AIR 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded President of India Gold Medal in the year 2013 when I graduated from IIT Indore. Till date, I have trained more than 1 lakh students in the online and the offline classes, and currently I am working as a director at Unacademy for GATE department. अब मेरे बारे में ये सारी बातें बहुत से लोग जानते हैं, मैं कहता हूं, लेकिन बेटा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है जो ये चैनल है, ये पूरी सोच बदल रहा है बच्चों की, बच्चों का लेवल बदल के रख दे रहा है, कुछ नया मार्केट में लेके आ रहा है, लगातार इनोवेट कर रहा है और आप लोगों के लिए एक्सपेरिमेंट्स किए जा रहे हैं कि what can benefit you the most. इससे ज्यादा प्रोएक्टिव और इससे ज्यादा thoughtful channel there is nobody else on this YouTube platform. But हमारे इनिशिएटिव यूट्यूब पे कहाँ समाने वाले हैं यार, तो यूट्यूब पे नहीं रुकते हैं हम लोग, हम लोग आपको फ्री कंटेंट देते हैं अनअकैडमी ऐप पे भी। तो अगर आप अनअकैडमी ऐप इंस्टॉल कर लो तो आप हमारा कोई भी फ्री इनिशिएटिव वहां पे भी देख सकते हो। सिंपली आपको अनलॉक करना पड़ेगा, ताले की चाबी लगानी पड़ेगी और अनअकैडमी के हर ताले की एक ही चाबी है, अंकित ESE, ठीक है। और मेरी देखो सारी स्पेशल क्लासेस बेटा इस लिंक पे प्रेजेंट रहती हैं आप लोगों के लिए, तो आपको जब भी मेरी स्पेशल क्लास देखनी है तो यहां जाना, एक बारी अपकमिंग में सर्च करोगे ना तो आपको मिल जाएगी कौन सी क्लास नेक्स्ट कमिंग अप है, ठीक है। तो यहां पे देखना। चलो शुरू किया जाए बेटा इस बात पे। चलो तो शुरू कर लेते हैं यार। इलेक्ट्रिकल मशीन्स के बारे में बात करेंगे, that is how to study electrical machines. Just a minute guys, मुझे थोड़ा सा ये देखना पड़ेगा ये क्या हुआ। एक minute, just give me a minute बेटा।
तो I think now I am visible, है ना। चलो तो शुरू करते हैं यार। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बेटा strategy to master electrical machine की कैसे इस सब्जेक्ट पे कमांड हासिल की जा सकती है, कैसे इस सब्जेक्ट पे आप लोग और अच्छे से परफॉर्म कर सकते हो, ये चीज हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। बिल्कुल कुमार बेटा, आप लोगों के सजेशन मैं लगातार नोट करता रहता हूं और आपके लिए लर्न इंजीनियरिंग के और बहुत सारे सेशन आते रहेंगे, बट आप लोग यार सपोर्ट करो उस इनिशिएटिव को, ज्यादा से ज्यादा स्प्रेड करो, है ना। चलो तो बेटा देखो चैलेंजेस क्या है मशीन के अंदर, इतनी बड़ी दिक्कत क्या है कि बच्चे घबराते हैं। पहली बात तो भैया सबसे लेंदी सब्जेक्ट है पूरे इलेक्ट्रिकल ईसी का, अराउंड 160 से 170 आवर्स इसको लग जाते हैं पढ़ाने में ठीक से। कंसेप्ट काफी इंटरलिंक्ड है, बहुत सारी चीजें पता होनी चाहिए तभी दूसरी चीज समझ सकते हैं। डीसी मशीन में पढ़ा हुआ कॉन्सेप्ट सिंक्रोनस में काम आ जाता है, सिंक्रोनस का कंसेप्ट इंडक्शन में काम आ जाता है, इंडक्टेंस, इंडक्शन और ट्रांसफार्मर वैसे ही आपस में रिलेट हो जाते हैं। तो समटाइम्स ये जो है ना सर्कुलर हो जाता है सब्जेक्ट, कि इसके अंदर सारी चीजें एक साथ मालूम होनी चाहिए, तब आप बहुत अच्छे से समझ सकते हो। फिर क्या होता है, बच्चों का बेसिक कमजोर रहता है यार। अगर बेसिक कमजोर है वैसे ही कोई सब्जेक्ट समझना मुश्किल है, और फिर मशीन जैसा सब्जेक्ट तो एकदम मुश्किल हो जाता है अगर हमारा बेसिक कमजोर हो। फिर क्या होता है, एसी एनालिसिस बच्चों का कमजोर रह जाता है यार। एसी एनालिसिस जिसको अच्छे से नहीं आता, फेजर के बारे में नॉलेज नहीं है, impedance, reactance, real power, reactive power, अगर ये सब चीजों का बेसिक इंफॉर्मेशन क्लियर नहीं है तो बेटा मशीन तो ऊपर से जाने वाला है, बाउंसर पड़ने वाले हैं खतरनाक तरीके से। इसीलिए मैं कहता हूं अगर देखो आपको एसी एनालिसिस कवर करना है तो ये आप कवर करो बेटा, मैंने प्लैनेट gate पे पढ़ाया हुआ है बहुत ही अच्छे से, वहां पे से एसी एनालिसिस और थ्री फेज सर्किट कवर कर लो तो मजा आ जाएगा। उसके बाद आप असली मशीन की शुरुआत कर पाओगे, असली तरीके से सीख पाओगे। क्योंकि रियल और रिएक्टिव पावर ऐसी चीज होती है कि नेटवर्क वाले फॉर्मूला पढ़ा देते हैं ये सोच के कि बच्चे मशीन पावर सिस्टम में पढ़ेंगे, मशीन पावर सिस्टम वाला टीचर ये सोचता है इतना तो बच्चा जानता ही होगा, तो बच्चे बीच में अटक जाते हैं, ना तो मशीन वाला टीचर बताता ना ही नेटवर्क वाला बताता। तो मैंने इसीलिए बेटा नेटवर्क के अंदर ही आपका ये कॉन्सेप्ट इतना कंसोलिडेट कर दिया है कि अब आपको दिक्कत नहीं आ सकती। फिर क्या होता है, कहते हैं सर इतनी सारी थ्योरी है कहां तक याद रखें सर, कैसे इतना कुछ रिमेंबर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पे दिक्कत फंस जाती है।
लास्ट प्रॉब्लम होती है बेटा कि न्यूमेरिकल बहुत लेंदी है और जल्दी क्लिक नहीं करता, कहां से शुरू करें, कहां से पढ़ाई शुरू करें, कहां से न्यूमेरिकल को सॉल्व करना शुरू करें, पहली लाइन क्या लिखें सोल्यूशन के अंदर, ये चीज बिल्कुल ही हवा नहीं लगती है। मुझे बताओ क्या आप लोगों के साथ भी ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं? जल्दी बताओ, इनमें से कितने चैलेंजेस ऐसे हैं जिनसे आप इत्तेफाक रखते हो या जो चैलेंजेस आप भी फेस करते हो मशीन्स के अंदर? क्या यही वो पॉइंट्स हैं, क्या यही वो चीजें हैं जो आपको सताती हैं जब आप मशीन्स की बात करते हो, आपको दिक्कत देती हैं, है ना? तो मशीन बेटा एकदम एक ना नाइटमेयर सब्जेक्ट बन जाता है, मतलब घबराहट होने लगती है मशीन के नाम से कि भाई ये तो नंबर देने से रहा, इसमें तो नंबर आएंगे नहीं, यहां तो नंबर हमारे कट ही होने वाले हैं। और इसी डर से जो मशीन का फोबिया सेटअप हो जाता है ना आपके अंदर, तो फिर बेटा आप कोई सब्जेक्ट अच्छे से नहीं कर पाते हो। फिर कोई सब्जेक्ट जब आप किसी भी सब्जेक्ट का फोबिया बैठा लेते हो, then you are not able to do it very very comfortably. तो बेटा ये फोबिया बड़ी खतरनाक चीज है, समझ रहे हो? मशीन से ज्यादा ना मशीन की दहशत आपको परेशान करती है, क्योंकि मशीन की दहशत जो होती है वो आपको सीखने ही नहीं देती है सब्जेक्ट को। अब बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं लास्ट टू, बल्कि पता है ये जो बाकी के प्रॉब्लम्स है ना, ये आप रियलाइज नहीं करते हो, एक्चुअली ये प्रॉब्लम्स होते हैं। मैं जब मशीन पढ़ाता हूं ना बच्चों को लाइव, तब मैं एक चीज उन्हें बार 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 प्रूव करता हूं कि जो वो गलतियां कर रहे हैं वो गलती मशीन की नहीं है, वो गलती नेटवर्क की है, वो गलती सिली मिस्टेक है, वो गलती कैलकुलेशन मिस्टेक है। तो आपको क्या लगता है कि आपने अगर नेटवर्क के सवाल बना लिए तो हमारा नेटवर्क वाला पार्ट बहुत स्ट्रांग हो गया? नहीं बेटा, नेटवर्क के अंदर अक्सर एक ऐसा मिसकंसेप्शन रहता है कि नेटवर्क के क्वेश्चन कर लेने का मतलब है network is very very strong. मैं कहता हूं किसी भी बच्चे का नेटवर्क एनालिसिस तब स्ट्रांग है जब वो उस नेटवर्क एनालिसिस की एप्लीकेशन अच्छा कर पाए, यानी नेटवर्क को मशीन में कनेक्ट कर पाए, नेटवर्क को वो पावर सिस्टम से कनेक्ट कर पाए, वो नेटवर्क को एनालॉग के अंदर अप्लाई कर पाए। जब बच्चा इस लेवल पे चीजें करने लगता है then you can say network is actually very very strong. अगर आप कभी भी अपना कोई किया हुआ क्वेश्चन, उसका सोल्यूशन देखोगे, उसकी मिस्टेक मॉनिटर करोगे, मोर और लेस आपको ये मालूम चलेगा कि गलती आपसे नेटवर्क में हुई है, गलती आपसे ऐसी जगह हुई है जहां पे आप कभी एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते थे। तो बेटा इसीलिए मैं बता रहा हूं, अगर मशीन बहुत अच्छे से समझना है तो एसी एनालिसिस और थ्री फेज, कम से कम नेटवर्क का ये वाला पार्ट बहुत सॉलिड आप लोगों को कर लेना है। यानी रियल रिएक्टिव पावर ऐसा होना चाहिए कि कोई पूछे ना तो पूरी किताब लिख डालो, इतनी नॉलेज आपको चाहिए, तब आप रियल और रिएक्टिव पावर से अच्छा कनेक्ट कर पाओगे मशीन्स के अंदर, है ना। और फिर थ्री फेज सर्किट, भैया थ्री फेज ट्रांसफार्मर में स्टार डेल्टा आ जाता है ना, तो हमें ये पता स्टार के क्या रूल्स होते हैं, ना हमें ये पता डेल्टा में क्या याद रखना है।
तो ये दो चीजें यार कम से कम जरूर देखना। यहां पे आपके ना ऑलमोस्ट 30 to 35 lectures होंगे, यहां पे आपको 30 to 35 videos देखनी पड़ेंगी और क्वेश्चन तो बनाने ही पड़ेंगे, तब आप मशीन को बहुत अच्छा कनेक्ट कर पाओगे, है ना। अब देखो <clears throat> कुछ पॉइंट्स जो आपको मदद करेंगे। पहली बात तो बेटा थ्योरी कभी भी मेमोराइज नहीं करनी है। आज की डेट में देखो आप मशीन का कितना भी ट्रिकी क्वेश्चन मेरे सामने लेके आओ, कितना भी कंसेप्चुअल क्वेश्चन मेरे सामने लेके आओ, ज्यादातर चांस ये है कि मैं उसे सॉल्व कर दूंगा, क्योंकि मैं उसके बारे में सोचूंगा, मैंने रटा नहीं है, समझ रहे हो। अगर कोई मुझसे ये पूछता है भैया ओपन स्लॉट में हार्मोनिक टॉर्क ज्यादा होता है या कम होता है, तो मेरे को याद नहीं है, बट मैं ओपन स्लॉट की इमेज मेरे दिमाग में आती है और मुझे ये पता है कि हार्मोनिक्स किस कारण से पैदा होते हैं, मैं तुरंत एनालाइज करके बता दूंगा ज्यादा है या कम है। तो that is the skill that you need, you don't need to memorize it. Memorize की जगह बेटा एनालाइज करो, चीजों को समझो, सीखो, एनालाइज, विजुअलाइज। ये वाले लाइज अच्छे हैं, वैसे तो झूठ बोलना गलत है, बट मेमोराइज वाला तो आईज एकदम बेकार है। मेमोराइज वाला आईज मत करो, एनालाइज और विजुअलाइज। अगर कोई चीज आपने पिक्चर की फॉर्म में देखी है, कोई भी चीज को आपने बहुत अच्छे से देखा है, ग्राफिकली समझा है, तो डेफिनेटली आपको वो चीजें याद रहने वाली हैं। पता है क्या होता है, ह्यूमन माइंड जो है इमेजेस को ज्यादा अच्छा याद रखता है एज कंपेयर टू टेक्स्ट। अब किताबों के अंदर अक्सर क्या होता है, किताबों के अंदर बहुत सारी बातें टेक्स्ट की फॉर्म में उड़ा दी जाती हैं, उनके अंदर उतरा नहीं जाता, उन कॉन्सेप्ट्स की गहराई तक उतरा नहीं जाता। और जब हम ऐसा करते हैं तो बच्चा क्या होता है, रीड कर लेता है। अब बच्चे ने एक बार रीड तो कर लिया, अब जब उस पर सवाल आया तो वो सोचना शुरू करता है क्या लिखा था इसके बारे में। बेटा ये अप्रोच गलत है। क्या लिखा था आपको किताब के पेजेस याद नहीं करने हैं, आपको नोट्स के पेजेस याद नहीं करने हैं। चीजें आपको हमेशा क्या रहनी चाहिए, एनालिटिकल एबिलिटी में रहनी चाहिए। भले ही आप जो एक लाइन बुक के अंदर डायरेक्ट लिखी थी वहां पहुंचने के लिए 4 स्टेप लगा दो, लेकिन पहुंचो लॉजिकली, ताकि कभी भी कोई भी क्वेश्चन कहीं से भी फ्रेम हो, 4 कॉन्सेप्ट को लिंक करके भी फ्रेम हो, आप उसे बारी बारी बारीकी से एकदम खोलते चले जाओगे, धागा उधेड़ते चले जाओगे उसका। ऐसा कंसेप्ट होना चाहिए। जैसे देखा है कपड़े में से एक धागा निकालो तो पूरा कपड़ा धीरे धीरे खुलता जाता है, वैसे हमें strategy रखनी है। आप लोग क्या ना कपड़े को ऐसे चीरने की कोशिश करते हो ना बेटा, आप एक धागा खींचो और सारी चीजें आपको दिखेंगी जुड़ी हुई हैं। अगर आप एक एंड से पकड़ना शुरू किए then you will be able to connect all the concepts rather than going after each concept individually. आज की डेट में यार मुझे मशीन पढ़ाए ऑनेस्टली बहुत ज्यादा टाइम हो गया है, काफी टाइम पहले मैंने मशीन लिया था लास्ट ईयर के एंड में, but still I remember each and everything very very clearly. How?
क्योंकि मैंने चीजें रटी ही नहीं है यार। अगर कोई प्योरली रटने वाली बात होती बिल्कुल मैं रट सकता था, हो सकता है मैं भूल भी गया हूं, लेकिन जो चीजें बिना रटे हो सकती हैं। अब ऐसे एक एग्जांपल लो, मान लो क्रॉलिंग की कोई बात करें, क्रॉलिंग की जैसे ही कोई बात करता है ना, आप वर्ड बोलते हो क्रॉलिंग, मेरे दिमाग में सबसे पहली चीज क्या स्ट्राइक करती है, उसके टॉर्क का ग्राफ। समझ रहे हो कि फंडामेंटल टॉर्क बनता है, सेवेंथ हार्मोनिक बनता है, फिफ्थ हार्मोनिक बनता है और बीच में एक सैडल रीजन जनरेट हो जाता है। इस तरह से मेरा दिमाग चीजों को रिलेट करता है। आप बोलोगे कॉगिंग, मेरे दिमाग में फिगर आएगी टीथ से टीथ अलाइन हुए हुए। तो बेटा मेरे दिमाग के अंदर जो मशीन स्टोर्ड है that is in the form of images, not in the form of text, and that is actually the correct method to understand a subject such a beauty, such beautiful subject called machines. क्योंकि बेटा मशीन में सबसे अच्छी बात यह है, छोटी से छोटी चीज हम देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, मैग्नेटिक फील्ड नजर आती है कैसे बन रही है, कैसे फ्लक्स फ्लो कर रहा है नजर आता है, कैसे फ्लक्स में दो लाइनें आपस में डिवाइड हो गई, ये सब चीजें हमें नजर आती हैं जब मशीन्स की बात करते हैं। फिर भी अगर मशीन को रटना पड़ गया तो बेटा लानत है इस तरह की स्टडीज पे और लानत है इस तरह की तैयारी पे, है ना। अब learn concepts the logical way, यही चीज अभी मैं आपको समझा रहा हूं। चीजों को कनेक्ट करना सीखो भाई, ऐसा मत सोचो मशीन के 100 कॉन्सेप्ट है तो 100 तैयार करने, एक तैयार करना है और ऐसा तैयार करना है कि वो 2 से लेके 100 तक सारे कंसेप्ट को जोड़ता चला जाए। मतलब ये समझो बेटा, जैसे आप कभी कोई देखे हो फूल की माला बनती है, फूल की माला में क्या होता है, एक धागे में फूल पिरोते जाते हैं। ऐसे ही आपको वो पहले धागा रेडी करना है बेसिक्स का। एक बार वो धागा रेडी कर लिया ना बेसिक्स का, तो उसके अंदर फिर हम एक एक करके कॉन्सेप्ट जोड़ते चले जाएंगे and it will be a interlinked, it will be a chain. ठीक है, तो हर एक कड़ी पे काम नहीं करना, पहले बेसिक फंडामेंटल जनरेट करो, फिर उससे कड़ी से कड़ी जोड़ते जाओ, तब जाकर के आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। यहां पे बेटा बेसिक्स ऑफ EMFT बहुत जरूरी है, तो यहां पे आपको वेक्टर्स का अच्छा आइडिया होना चाहिए, बेसिक लॉज का अच्छा आइडिया होना चाहिए। अभी मैं आऊंगा इस पे भी कि कौन से बेसिक लॉज लगते हैं। ठीक है, वेक्टर्स के अंदर जैसे क्रॉस प्रोडक्ट में बच्चे अक्सर गलती करते हैं, बच्चों को क्रॉस प्रोडक्ट नहीं पकड़ में आता है। यहां पे आप लोग राइट हैंड रूल की अगर बात करें तो मैं जैसे राइट हैंड थंब रूल को बहुत ज्यादा प्रेफर करता हूं कि कोई भी क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है लाइफ में तो एक सिंगल रूल हमेशा हमें सही आंसर देता है, that is right hand thumb rule, है ना, राइट हैंड थंब रूल। फिर इजी न्यूमेरिकल से शुरू करो यार। देखो मेरी क्या आदत रहती है ना, मैं आपको best of the best numerical class के अंदर कराता हूं, ताकि जब आप खुद से सवाल लगाने स्टार्ट करें तो आपके जो सवाल है ना वो आपको लगे अरे सर ने तो इससे कर्रा क्वेश्चन कराया था, ये तो बच्चा क्वेश्चन है। ऐसा मैं आपको फीलिंग देना चाहता हूं बेटा, क्योंकि जब मेरे से आप कोई सब्जेक्ट पढ़ते हो उसके बाद मैं ये चाहता हूं कि टीचिंग इतनी टफ हो जाए ना, लर्निंग इतनी टफ हो जाए कि एग्जाम उसके मुकाबले बहुत ईजी नजर आए। क्योंकि बेटा इसी तरह से मेरा फर्स्ट रैंक आया है। मेरे कॉलेज के पेपर एक्चुअली इतने टफ होते थे, उतना टफ क्वेश्चन gate वाले भी नहीं पूछते हैं। तो बेटा मैं यहाँ पे जब कॉलेज के अंदर अच्छा कर लेता था, मैं कॉलेज के अंदर अगर एक भी न्यूमेरिकल बना लेता था ना, तो मेरे अंदर एक कॉन्फिडेंस आता था कि यार हमारे सर ने इतना टफ न्यूमेरिकल दिया और वो मैं बना गया। तो ये कॉन्फिडेंस जब मेरे अंदर जनरेट हुआ और मैंने देखा पेपर के क्वेश्चन, gate के क्वेश्चन तो इससे कम लेवल के हैं, तो मेरा कॉन्फिडेंस ऑटोमेटिकली हाई हो गया gate के अंदर। सेम चीज बेटा अभी जो मैं आपको मशीन की क्वेश्चन सीरीज करा रहा हूं ना, उस क्वेश्चन सीरीज के अंदर I am solving the best of the best problems for machine. वो उतने टफ प्रॉब्लम्स है ना कि उससे ऊपर आपका सिविल सर्विस तक में नहीं आने वाला। तो अगर आप वो क्वेश्चन कर ले रहे हो तो gate वाले क्वेश्चनों को तो आप हवा कर दोगे, पानी की तरह बहा दोगे, रेत की तरह उड़ा दोगे। अब बेटा फॉर्मूला लिस्ट बहुत जरूरी है। देखो आप सभी लोग पावर इलेक्ट्रॉनिक्स से डरते हो फॉर्मूला से, राइट? पावर इलेक्ट्रॉनिक्स से डरते हो, लेकिन बेटा मैं कहता हूं पावर इलेक्ट्रॉनिक्स से ज्यादा फॉर्मूला एक्चुअली मशीन में है। हम लोग पता है मशीन की थ्योरी में इतना झूम जाते हैं, कभी हम लोग इस बात पे गौर ही नहीं करते कि मशीन के अंदर चैप्टर बाय चैप्टर कितने फॉर्मूला जुड़ते जा रहे हैं। पचासों सौ फॉर्मूला आराम से मशीन के अंदर हो जाते हैं। बस ये तो ये बात होती है कि कंसेप्चुअल ज्यादा है सब्जेक्ट, तो हम लोगों को रियलाइज ही नहीं होता कि इतने फॉर्मूले हैं। अगर मैं ट्रांसफॉर्मर के सारे कंसेप्ट नोट डाउन करने बैठूं ना, तो कम से कम, कम से कम बेटा मुझे 10 पेज लग जाएंगे ट्रांसफॉर्मर के सारे कंसेप्ट नोट डाउन करने में, इतने लेवल पे फॉर्मूला है। तो बेटा फॉर्मूला लिस्ट बना के रखो क्योंकि लास्ट में बहुत मदद करेगा। और जब जब मैं आपको फॉर्मूला लिस्ट की बात बोलता हूं, मैं आपको एक चीज और साथ में बोलता हूं कि हर फॉर्मूले का डिस्क्रिप्शन, एप्लीकेशन, लिमिटेशन ये आपको पता होना चाहिए। जैसे मान लो ट्रांसफॉर्मर का अप्रोक्सीमेट वोल्टेज रेगुलेशन का फॉर्मूला लिखा, तो उसके पीछे क्या एजम्पशन है, कब लगेगा कब नहीं लगेगा, उससे और किस टाइप का क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है, कैसे वोल्टेज रेगुलेशन की मदद से वोल्टेज ड्रॉप निकाल सकते हो। ये चीजें अगर आपने फॉर्मूले के साथ एसोसिएट कर ली तो फिर वो फॉर्मूला कंप्लीट है, तभी शॉर्ट नोट से मदद मिलेगी। अगर शॉर्ट नोट्स में सिर्फ एक लाइन में वोल्टेज रेगुलेशन निपटा दिया तो बेटा रिवीजन में कोई हेल्प नहीं करने वाला, क्योंकि आपको बस फॉर्मूला पता है, आपको ये नहीं पता इससे जुड़े क्वेश्चन को कैसे टैकल करना है, ये चीज आपको नहीं पता होती है। तो इसीलिए उसके साथ साथ उसके वेरिएशन, उसके वेरिएंट भी लिखो। जैसे अगर मैं आपकी जगह होता वोल्टेज रेगुलेशन का फॉर्मूला लिखता, उसको पर यूनिट में लिखता, उसको एब्सोल्यूट वैल्यू में लिखता, उसको ये भी बताता कि अलग अलग लोड पे क्या होगा इस फॉर्मूले के अंदर और इस फॉर्मूले से कैसे वोल्टेज ड्रॉप निकाला जा सकता है इंस्टेड ऑफ वोल्टेज रेगुलेशन।
फिर देखो थ्योरी के लिए ना आप पीएस भीमरा के बैक के ऑब्जेक्टिव सवाल लगाओ। अगर आपने पीएस भीमरा से अच्छे सवाल लगा लिए, बैकएंड के सवाल लगा लिए, तो उससे ज्यादा थ्योरी क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। And what I love about those questions is that कि those are analytical question. वो ऐसे क्वेश्चन है जहां आपको सोचने पे मजबूर किया जाता है। वो ऐसे नहीं है कि टिक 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 मार के चले जाओ। आप लोग बेटा अगर ऐसे मशीन की तैयारी कर रहे हो जहां सीधे टिक लगाने हैं, ठीक है, सीधे टिक लगाने हैं, in that case you are not actually preparing for exams like GATE, ESE, civil service, you are actually preparing for junior engineer examination. लेकिन अगर gate लेवल की तैयारी करनी है ना मेरे भाई, तो फिर आप लोग ऐसे क्वेश्चंस को करो, भले ही थ्योरी हो लेकिन थोड़ा सा आपको सोचने पे मजबूर कर दे। जिस क्वेश्चन का आंसर 10-20 सेकंड में आ सकता है बिना सोचे, वैसा बड़े एग्जाम्स के अंदर कभी भी नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। अब बेसिक कॉन्सेप्ट क्या क्या पता होने चाहिए सर हमें मशीन्स के लिए। नेटवर्क का एसी एनालिसिस आना चाहिए बेटा, मैंने बताया इसके साथ थ्री फेज सर्किट भी अच्छे से आना चाहिए, क्योंकि वो चीज बहुत मदद करती है three phase transformer, three phase synchronous and induction machine में। फिर देखो ईएमटी के लिए फेराडेज लॉ, बहुत सारे बच्चों को लगता है कि क्या सर पूरी ईएमटी तैयार करनी है। नहीं बेटा, पूरा ईएमटी तैयार नहीं करना। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाले पार्ट का बहुत मिनिमम यूज होता है मशीन्स के अंदर, ज्यादा यूज किसका होता है, मैग्नेटिज्म वाले पार्ट का। तो आप फेराडेज लॉ तैयार करोगे, आप डॉट कन्वेंशन बहुत अच्छे से रेडी करोगे। ये मैंने प्लैनेट gate पे मैग्नेटिकली कपल्ड सर्किट में पढ़ाया है, अगर आप ये देख लोगे ना, ये ट्रांसफॉर्मर में बहुत हेल्प करता है यार, ट्रांसफॉर्मर के अंदर बहुत हेल्प करता है, तो इसको जरूर देखना। मोशनल ईएमएफ, ये तो मैंने मशीन के अंदर ही पढ़ाया है आपको। एम्पियर्स लॉ और बेसिक्स ऑफ मैग्नेटिक मटेरियल। ये मैग्नेटिक मटेरियल क्यों जरूरी है बेटा? ये थ्योरी क्वेश्चंस के लिए जरूरी है, क्योंकि जब तक हम ये नहीं जानते पैरामैग्नेटिक, डायामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक, तो मशीन का कोर कैसे बन रहा है, क्यों बन रहा है, ठीक है, वो सारी चीजें हम नहीं एनालाइज कर सकते। लेकिन ईएमटी का इतना पार्ट आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। और मैं कहूंगा सिर्फ ये नहीं कि आपको लॉ का डेफिनेशन पता है, आपको लॉ का फॉर्मूला पता है, उस फॉर्मूले को लगाना आना भी जरूरी है। बेटा प्लैनेट gate पे नोट्स आपको लिखने पड़ते हैं, वहां नोट्स प्रोवाइड नहीं किए जाते हैं, आपको नोट डाउन करना होता है, ठीक है। और अभी एनालॉग का जाहिद सर ले रहे हैं क्लास, तो बेटा जाहिद सर का क्लास अटेंड करो, ठीक है।
अब देखो ट्रांसफॉर्मर में कौन से टॉपिक्स पे आपको फोकस करना होता है बेटा। कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग, सबसे पहले कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग, ये चीज आपको बहुत अच्छे से रेडी करनी होती है। ये आपको ज्यादातर मदद करती है जेई और एई एग्जाम्स के अंदर, ठीक है। gate के अंदर अगर मैं प्रायोरिटी ऑर्डर की बात करूं तो मैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको 1 दे रहा हूं, जो थोड़े से कम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको 2 दे रहा हूं, और जो एकदम ही नहीं पूछे जाते उनको मैं 3 दे रहा हूं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, ट्रांसफॉर्मर टेस्टिंग, वोल्टेज रेगुलेशन, ठीक है। आपको 1 एंड 2 पे ज्यादा फोकस करना है बेटा, क्योंकि उसी से ज्यादा सवाल बनते भी हैं। मिसलेनियस कॉन्सेप्ट के अंदर मैं बात कर रहा हूं यहां पे मैग्नेटिक कपलिंग की, ट्रांसफॉर्मर रेटिंग की, ये बेसिक बेसिक चीजें आती हैं, 10-10 15 मिनट के कॉन्सेप्ट हैं। मैंने इस पे आपको प्रॉब्लम्स भी सॉल्व कराए हैं, ठीक है। तो this is for second ranking, auto transformer first ranking, three phase transformer first ranking. Three phase में भी ना बेटा ज्यादा फोकस न्यूमेरिकल्स को छोड़ के इस बात पे करना कि थ्री फेज के अंदर कैसे फेज शिफ्ट निकाला जाता है प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच में, ठीक है। तो बेटा यहां पे आपको थ्री फेज ट्रांसफॉर्मर को भी फर्स्ट प्रायोरिटी में रखना है, तो थ्री फेज ट्रांसफॉर्मर आपसे अक्सर पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो मैंने आपको ना 3 कैटेगरीज बता दी हैं। 1 का मतलब है मोस्ट इंपॉर्टेंट, 2 का मतलब है मॉडरेटली इंपॉर्टेंट और 3 का मतलब है लीस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। 3 का मतलब है लीस्ट इंपॉर्टेंट। इस टाइप से आपके टॉपिक्स डिवाइडेड है। ऐसी अगर डीसी मशीन के अंदर बात करें, कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग, अगेन बेटा इस पे डायरेक्टली सवाल नहीं आएगा, बट इसके अंदर ना आर्मेचर रिएक्शन अच्छे से रेडी करना, this is quite important. अगर कभी gate वाले थ्योरी क्वेश्चन पूछते भी है ना, तो यहां पे आपका ज्यादातर चांस है कि आर्मेचर रिएक्शन पे ही सवाल पूछा जाएगा। इंड्यूस्ड ईएमएफ की अगर बात करें, this is on first, इसको मैं सेकंड पे डाल रहा हूं बेटा, डायरेक्ट क्वेश्चन बहुत रेयर आता है। टॉर्क इक्वेशन, जो टॉर्क की इक्वेशन होती है phi I A Z by 2 pi into P by A, that is also very important. DC machine connection, जिसके अंदर आपसे ये पूछा जाता है सीरीज मशीन, शंट मशीन, ये सारी चीजें। लॉसेज एंड एफिशिएंसी, ये 2 पे है। Losses and efficiency DC machine का बहुत ज्यादा रेलिवेंट या बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है।
बेटा पहली बार न्यूमेरिकल अटेम्प्ट करने के लिए मेरी वीडियो देखो ना, उसके टफ है न्यूमेरिकल, लेकिन उनको करने के बाद या वो वीडियो देखने के बाद न्यूमेरिकल ना बने ऐसा नहीं होगा, ठीक है। डीसी जनरेटर कैरेक्टरिस्टिक, बेटा कैरेक्टरिस्टिक पे आए सवाल, जमाना हो गया इसलिए मैं इसको 3 में डाल रहा हूं, ठीक है, इसीलिए मैं डीसी जनरेटर और मोटर की कैरेक्टरिस्टिक को 3 में डाल रहा हूं। यहां पे अलग अलग ग्राफ बनते हैं आपके, VTIA, torque speed, torque IA, ये सारे ग्राफ बनते हैं, बट इन पे सवाल नहीं आते हैं ज्यादा। Starting of DC motor, this is not required for GATE, ठीक है, डीसी मोटर की स्टार्टिंग gate में नहीं पूछी जाएगी। डीसी मोटर का speed control most important topic. जब भी कोई मोटर पढ़ते हो, मोटर के स्पीड कंट्रोल पे सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Braking of DC motor, again इसको मैं 3 पे डाल रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। Parallel operation, again it will be at 3। Parallel operation of DC generator, जहां पे 2 डीसी जनरेटर, 3 डीसी जनरेटर मिलके लोड सप्लाई करते हैं और हम ये देखते हैं कि कौन कितना लोड सप्लाई करने वाला है। सागर बेटा ये है आपका जो सेशन है gate और ESE के पॉइंट ऑफ व्यू से है, प्लीज don't spam बेटा, ठीक है। उसके लिए जो तुम मेरे से पूछ रहे हो यूपी RVUNL, ऐसा तो है नहीं कि मुझे रटा हुआ है, तो मुझे भी उसका प्रीवियस ईयर देखना पड़ेगा। तो बेटा PYQ देखो, एक बार आइडिया लग जाएगा खुद से। Synchronous machine construction and working, again not very important, second ranking, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग किसी भी मशीन का gate पॉइंट ऑफ व्यू से। ये काफी लंबा चैप्टर है बेटा। इंड्यूस्ड ईएमएफ को फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखूंगा, यहां पिच फैक्टर, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर, ये सारी चीजें करनी पड़ेंगी। रजनीश लेक्चर मिसिंग नहीं है, प्लेलिस्ट में एडेड नहीं है, सर्च करोगे मिल जाएगा बेटा, थोड़ी सी मेहनत भी किया करो। Equivalent circuit not very important, 2 पे डाल देंगे इसे। Voltage regulation again 2, voltage regulation method 3। अब वोल्टेज रेगुलेशन मेथड में भी ना बेटा एक ही इंपॉर्टेंट है, that is EMF method. वहां से वो सिंक्रोनस इंपिडेंस आपसे निकलवाता है, जिसमें बोलता है VOC by ISC करके ZS आता है। पावर एंगल इक्वेशन 1, क्योंकि इसके बिना न्यूमेरिकल ज्यादातर नहीं सॉल्व होते। पावर एंगल इक्वेशन के साथ साथ बेटा रिएक्टिव पावर के नेचर को भी याद करेंगे कि कैसे ओवर एक्साइटेड कंडीशन में काम करती है मशीन, कैसे अंडर एक्साइटेड कंडीशन में काम करती है, ऐसा क्यों होता है। मशीन के अंदर अगर आपने चीजों को क्यों से जोड़ दिया तो आप ज्यादा बेहतर चीजों को रिलेट कर पाओगे। ये इकलौता ऐसा सब्जेक्ट है जिसको अच्छे से सीखना जरूरी है, as compare to other subject. सिर्फ क्वेश्चन लायक सीख लो काफी होता है। Parallel operation not very important, 2 पे डाल रहा हूं। इसके अंदर ड्रूप इंपॉर्टेंट है यार, ड्रूप कैरेक्टरिस्टिक अच्छे से तैयार करना कि उसका न्यूमेरिकल कैसे क्रैक करना है। लॉसेज एंड एफिशिएंसी, इसका तो रेयरली, एकदम rare of the rare case में आएगा।
सेलिएंट पोल मशीन, ये इंपॉर्टेंट है यार। सेलिएंट पोल मशीन के अंदर 3-4 ही फॉर्मूले हैं और उससे जुड़ के सारे न्यूमेरिकल बन जाते हैं, तो सेलिएंट पोल में आपको बहुत ज्यादा हार्ड वर्क नहीं करना पड़ता है। पावर फैक्टर करेक्शन फर्स्ट, अगर पूरे इलेक्ट्रिकल में मैं कहूं this is a common topic जो कि मल्टीपल जगह देखा जाता है, मशीन, पावर सिस्टम, नेटवर्क, बहुत जगह देखा जाता है, तो इसे तो हमेशा अच्छे से तैयार करना। हंटिंग और डैम्पर वाइंडिंग थ्योरेटिकल कंसेप्ट है 3, ठीक है। स्पेस एंड टाइम हार्मोनिक 1, क्योंकि हार्मोनिक से रिलेटेड ना न्यूमेरिकल आजकल बन जाते हैं कि हार्मोनिक से रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड का स्पीड क्या होगा, हार्मोनिक के रिलेटिव में स्लिप क्या होगा, इस टाइप के क्वेश्चन बन जाते हैं। तो आपको एक बेसिक आइडिया होना चाहिए कि भाई ये जो स्पेस और टाइम हार्मोनिक है ये कितनी स्पीड से रोटेट करते हैं, कैसे इसके रिस्पेक्ट में स्लिप निकाली जाती है, ये बेसिक बेसिक चीजें मालूम होनी चाहिए। लास्ट आता है induction machine construction and working, again I would give 2, not the first priority. लेकिन बेटा ये रिलेटिव स्पीड वाला कंसेप्ट कि स्टेटर की स्पीड क्या होती है मैग्नेटिक फील्ड के रिस्पेक्ट में, स्टेटर मैग्नेटिक फील्ड की स्पीड क्या होती है, ये सारी चीजें, ठीक है, ये सारी चीजें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्वर्टेड इंडक्शन मोटर जहां रोटर को सप्लाई देके स्टेटर को शॉर्ट करते हैं, that is again very very important. Equivalent circuit not that important, ठीक है। Losses and efficiency most important, मतलब अगर किसी मशीन के लॉसेज एंड एफिशिएंसी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो वो है इंडक्शन मशीन। पहले इंडक्शन, फिर ट्रांसफॉर्मर, फिर डीसी, फिर सिंक्रोनस। जब आप लॉसेज एंड एफिशिएंसी तैयार करते हो ना बेटा, तो इस बात पे ध्यान देना कि आपको विजुअलाइज करना है मशीन में पावर कैसे कैसे ट्रैवल कर रही है, कहां से शुरू हुई, कहां जाके खत्म हुई, बीच में क्या क्या लॉसेज आए, ये सारी चीजें जब आप विजुअलाइज कर लोगे तो ये लॉसेज एंड एफिशिएंसी बहुत इजी हो जाएगा। Characteristic is not very important, इसको मैं 3 पे डालूंगा, not very important, ठीक है। हर्ष बेटा आप 14 तारीख तक बताओ वेबसाइट कहां से अनअकैडमी की नई बनवाए कि एकदम नई वेबसाइट बने, नई तरीके से सब कुछ पढ़ाया जाए, 44 कैटेगरीज में एग्जाम का सब कुछ बदला जाए, बताओ कैसे होगा ये। टेस्टिंग भी बेटा ज्यादा नहीं आती, इससे तो शायद आज तक एक क्वेश्चन से ज्यादा आया ही नहीं है टेस्टिंग में, जहां पे कि नो लोड टेस्ट और ब्लॉक्ड रोटर टेस्ट की बात होती है। Stability I would mark it as 2। यहां पे पूछा जाता है कौन सा ऑपरेटिंग पॉइंट स्टेबल है, कौन सा अनस्टेबल है, तो बहुत ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं। Starting and braking again 2, starting पे एक सवाल आया, ब्रेकिंग तो not required. Induction machine की ब्रेकिंग gate के लिए रिक्वायर्ड नहीं होगी, ठीक है। स्पीड कंट्रोल, स्पीड कंट्रोल बेटा जैसा मैंने बोला हर मोटर का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
अब कॉगिंग एंड क्रॉलिंग, इसको मैं 3 पे डाल रहा हूं या चलो 2 पे डाल दो। हार्मोनिक्स की टर्म में अगर बात करें तो कॉगिंग और crawling is the only thing that is related to harmonic that is important from conceptual point of view. यानी अगर किसी हार्मोनिक कंसेप्ट पे थ्योरी क्वेश्चन बनता है तो ज्यादातर चांस है कि वो कॉगिंग या क्रॉलिंग पे बनेगा। और single phase induction motor is the most important, क्योंकि बेटा यहां से एक इंडिपेंडेंट क्वेश्चन बन सकता है which is not directly related to induction machine, it is a separate chapter all together. तो ये आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है। अब एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है सना का कि सिंक्रोनस मशीन को टफ क्यों माना जाता है? क्योंकि बेटा मशीन सिंक्रोनस को इसलिए टफ माना जाता है because synchronous के अंदर काफी ज्यादा फेजर का पार्ट इन्वॉल्व हो जाता है और बच्चों को जब लंबी कैलकुलेशन करनी पड़ती है, फेजर से यूज करना पड़ता है, तब वहां पे उन्हें दिक्कत आनी स्टार्ट हो जाती है। और हर्ष जो कह रहे हैं कि सर मशीन को आप खड़े होके पढ़ाओ बोर्ड पे, बेटा अगर मैं रोज 4 घंटे की क्लास ले रहा हूं तो to be honest do you think I can deliver online lecture on a daily basis for 4 hours standing in front of you? अगर उस तरीके से मैं डिलीवर करने लगा तो मैं बाकी सारी चीजें मुझे छोड़नी पड़ेंगी, सिर्फ उस समय पे मैं टीचिंग करूंगा 4 घंटे, जिसके बाद मेरी बॉडी पूरी तरीके से जवाब दे जाएगी। और दूसरी बात क्या होती है ना बेटा, जब क्लास के अंदर लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट होते हैं तो बोर्ड पे पढ़ाने में I can't focus on each and every student, I can't answer their query, तो कंटेंट से ज्यादा अपनी स्ट्रेंथ, अपनी स्टैंडिंग पे फोकस करना पड़ता है। ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक होता है। अब strategy क्या है बेटा? वॉच वीडियो lectures प्लस वाले बच्चे यहाँ पे लाइव क्लासेस कर सकते हैं, तो लाइव क्लासेस अटेंड करो या फिर वीडियो लेक्चर देखो, यहां से आपको बेसिक बहुत अच्छे से समझ आएंगे। और यहाँ पे अगर आपका टीचर अच्छा है, जैसे वरुण सर से पढ़ रहे हो या मुझसे पढ़ रहे हो, तो हम लोग आपके सारे कंसेप्ट को कनेक्ट करते हुए चलते हैं, जिससे कि आपको मशीन के अंदर कहीं पे भी फ्रिक्शन एंड विंडेज लॉस नहीं आता है। आफ्टर एवरी लेक्चर बेटा ESE प्रीवियस ईयर और भीमरा के प्रीवियस ईयर करना, जो चीजें आपने सीखी हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन करके देखो। थ्योरी क्वेश्चन आपको दोनों जगह पे काफी मिलेंगे, पीएस भीमरा में भी और ESE प्रीवियस ईयर के अंदर भी। इनसे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि जो आपने थ्योरेटिकल कंसेप्ट पढ़ लिए हैं कि अब आप उनके कंसेप्ट को अप्लाई कर पा रहे हो, उस पे बेस्ड क्वेश्चंस को क्रैक कर पा रहे हो, तो कॉन्फिडेंस यहां से बिल्डअप होगा। और बेटा डीपीपी सॉल्व करने के बाद कुछ रिसोर्सेज से क्वेश्चन कर सकते हो, GATE previous year, PS Bhimrah की जो अनसॉल्व्ड एक्सरसाइज और सॉल्व्ड एग्जाम्पल दोनों से, और कनोडिया बुक से। अगर आप बेसिक्स में लैक करते हो तो बेसिक्स के लिए Kanodia is the best book to solve numerical अगर आपको बेसिक बनाना है। और पीएस भीमरा को I respect a lot, क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चन गिवन होते हैं वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, वो एग्जाम के लिए काफी टू the point question होते हैं। जनरली मैं स्टैंडर्ड बुक्स रिकमेंड नहीं करता हूं gate की प्रिपरेशन में, but PS Bhimrah is one such book जिसके क्वेश्चन काफी रेलिवेंट है आपकी तैयारी से।
फिर बेटा पार्ट टेस्ट और सब्जेक्ट टेस्ट आपको देते चलना है साथ साथ, ये सारी बातों पे ध्यान रखना है। तो what you need is a good set of video lecture. तो चाहे तो वीकेंड पे वरुण सर पढ़ा रहे हैं वो फॉलो कर लो, मेरा मशीन का पूरा प्लेलिस्ट है वो फॉलो कर लो। Saturday Sunday, every Saturday Sunday 3:30 PM and 5 PM मैं आपके लिए क्वेश्चंस करा रहा हूं, तो वो आप लोग फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत सारा कंटेंट है आप लोग जिनको फॉलो कर सकते हो। और बेटा रिसोर्सेज के लिए जैसे मैंने बताया, थ्योरी के लिए electrical machinery by PS Bhimra, और इसकी दूसरी बुक भी इंपॉर्टेंट है जनरलाइज थ्योरी वाली। मशीन वीडियो लेक्चर या फिर आप प्लस पे आ सकते हो, Kanodia previous year PS Bhimra, ये क्वेश्चंस के लिए रेफर करना है। और टेस्ट सीरीज, ये आपके टेस्टिंग के लिए बहुत जरूरी है कि आप लोग तैयारी किस लेवल पे कर रहे हो। तो बेटा अगर आप प्लस पे आते हो तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपको सब कुछ एक साथ मिल जाता है, क्योंकि यहाँ लाइव क्लासेस मिलती हैं, टॉप एजुकेटर्स की वीकली टेस्ट होते हैं, डेली असाइनमेंट होता है। और सबसे बड़ी बात है बेटा, मैं यहाँ पे डाउट सॉल्विंग के लिए पूरा बैच बना के रखा हूं जो कि एवरी डे 5 PM पे चल रहा है। और अगर और आगे जाना है तो आइकॉनिक के लिए जाओ, वहां पर्सनल कोच मिलेगा जो स्टडी प्लानर बनवाएगा, टीचर्स आपको गाइड करेंगे स्टडी बूस्टर सेशन में, टेस्ट एनालिसिस मिलेगा, स्टडी मटेरियल मिलेगा और एक डेडिकेटेड टीम मिलेगी जो सारे डाउट आंसर करेगी। यहां पे अगर बेटा कोड लगाते हो Ankit ESE तो आपको 10% डिस्काउंट के साथ मेरी पर्सनल गाइडेंस मिलेगी और इस कोड के साथ जुड़ा बहुत सारे अलग बेनिफिट्स भी आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। और देखो ये बैच स्टार्ट हुआ है जिसमें एनालॉग स्टार्ट किया सिद्धार्थ सर ने, और मेरा मशीन का कोर्स आ रहा है बेटा, सबसे बड़ी बात है प्लस पे फ्रॉम 14 जुलाई, लेकिन प्राइसेस बढ़ जाएंगे प्लस के 1 जुलाई से, इसीलिए जल्दी से जल्दी ज्वाइन करो। इसके अंदर फायदा क्या होगा? इसके अंदर फायदा ये होगा कि 160 आवर से ज्यादा का कंटेंट मिलेगा, डेली आपके असाइनमेंट दिए जाएंगे जो कि अगर यूट्यूब वाले कोर्स को देखोगे उसके अंदर नहीं है। यहाँ डेली आपको क्लास में भी सवाल कराए जाएंगे और घर के लिए भी दिए जाएंगे। जो मैं पार्ट टेस्ट की बात कर रहा था, हर संडे टेस्ट भी होगा, हर चौथा सेशन, हर ऑल्टरनेट डे, हर ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे 2 घंटे डाउट्स को दिए जाएंगे। इसके अलावा डेली बेसिस पे 5 बजे आपके डाउट लेने वाले हैं, ठीक है। और ये डेट याद रखो 27 को बेटा स्कॉलरशिप टेस्ट हो रहा है 11 बजे, ये जरूर देना और इसमें एनरोल कर लेना using the code Ankit ESE। अच्छा करोगे तो you can win even 100% discount. तो बेटा प्राइजेस बढ़ने वाले हैं, जैसा मैंने बोला जल्दी से जल्दी ज्वाइन करो वरना सेम सब्सक्रिप्शन का ज्यादा पे करना पड़ेगा। अभी ज्वाइन करोगे तो Ankit ESE से 1 ईयर फीस 27,225, 18 months 34,650, 2 years 39,600। 2 years के लिए जाना ताकि पर मंथ फीस मिनिमम रहे और इंस्टॉलमेंट में भी दे सकते हो।
यस बेटा, अशफाक हुसैन भी कर सकते हो, थ्योरी के लिए ऐसा कुछ जरूरत नहीं है, लेकिन न्यूमेरिकल्स के लिए PS Bhimrao is most relevant. Iconic 1 year 45,225, iconic 2 year 66,600। ठीक है बेटा, और ये मेरा अनअकैडमी प्रोफाइल है, इसके बाद भी अगर कोई क्वेरी रह जाए तो यहां मैसेज कर देना। कुमार प्लस पे डेली क्लास सुबह 7 से 9 और 10 से 12 होगी, 4 घंटे डेली क्लास चलने वाली है। अगस्त 31 को मैं आपका सिलेबस वाइंड अप कर दूंगा मशीन्स का, तो टाइम भी कम लगेगा। 1.5 मंथ्स का कोर्स है जिसके अंदर आपका कंप्लीट मशीन बेस्ट वे में तैयार होने वाला है। ठीक है, और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, वहां पे मैं ये पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, आप लोग रेफर कर सकते हो। So thank you everyone, like share subscribe करना ना भूलें और कमेंट जरूर करें वीडियो पे, जहां पे कि आप बताएं कि हमें आपको वीडियो कैसा लगा, और हम आपके लिए इसी तरह के और वीडियोस लाते रहेंगे। सो टिल then बेटा, साथ में पढ़ेंगे, साथ में बढ़ेंगे और खुल के बोलेंगे। Let's crack.